कैसे हैं? Welcome back to my channel. बहुत दिन के बाद मैंने घर से वीडियो ले रही हूँ और ये ब्लॉग में मैं Chicago का सब वीडियो क्लिप यूज़ करूँगी। मेरा फ़ोन पे पूरा वीडियो इतना ले ली थी, मेमोरी बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, उसीलिए मैंने सोची, मतलब मुझे बहुत दुख हुई थी Chicago का और फ्लोरिडा का जितना भी वीडियो ली थी पूरा ख़राब हो गया है, क्योंकि मैंने रिकवर कर ही नहीं सक रही थी। फाइनली मैंने मेरे हस्बैंड जोगी वो सब वीडियो क्लिप्स रिकवरी करके दिया है, तो इसीलिए मैंने ये ब्लॉग के अंदर में उसको thank you बोलना चाहती हूँ। ऐसे में तो मैं बोल चुकी हूँ बहुत बार thank you, क्योंकि अगर वो मेरे को ये वीडियो क्लिप रिकवरी करके नहीं दे सकता था, मैं ये आप लोग के साथ शेयर भी नहीं कर सकती थी। तो इसीलिए मैं ये ब्लॉग में जोगी को thank you बोल रही हूँ। तो चलिए आप हम लोग मेरे साथ बने रहें और आशा करती हूँ आपको भी ये ब्लॉग अच्छा लगेगा।
अब हम लोग निकल पड़े हैं chinatown के लिए। मैं Chicago में जब भी जाती हूँ chinatown से कुछ फेवरेट नूडल्स लेकर आती हूँ। इस बार भी इसीलिए हम लोग chinatown पे जा रही हूँ नूडल्स लेने के लिए। और ये रोड हम लोग जहाँ पर ड्राइव कर रही हूँ ये Chicago का ग्रीक एरिया है। चारों तरफ सिर्फ ग्रीक स्टोर्स, रेस्टोरेंट और ग्रीक सब सामान मिलता है इस एरिया में। Chicago में जहाँ पर इंडियन ग्रोसरी स्टोर्स या गोल्ड ज्वेलरीज या कपड़े मिलते हैं, वो उस जगह का नाम है Devon Street, DEVON Avenue, Devon Avenue. उधर पे बहुत सारे इंडियन ग्रोसरी स्टोर्स वगैरह है। जब इंडियन कुछ सामान लेना होता है Chicago के सब लोग वो डेवन एवेन्यू पे ही जाकर ग्रोसरी करना पसंद करते हैं, क्योंकि हम लोग का जो स्पेशल स्पाइसेस है वो सिर्फ डेवन में ही मिलता है। और इधर पे देखें दूर दूर में Chicago डाउनटाउन का सब हाई राइज बिल्डिंग दिख रही है और उसके साथ ही क्लाउडी भी है। उस दिन बहुत ही क्लाउडी थी, एक तो बारिश होने वाली थी और सेकंड रीज़न थी मॉन्ट्रियल में वाइल्ड फायर लग जाने की वजह से पूरा स्मोक हमारे Chicago में आ गया था और बहुत ही अनहेल्थी थी। उसीलिए लोगों को एडवाइस ही किया गया था, आप अगर विदाउट रीज़न में आप घर से बाहर निकलो नहीं और घर पे भी मास्क पहन कर ही रहो। हम लोग एक क्विक बात Chicago में गई थी, लेकिन तभी भी देखे वो स्काई उतना क्लियर नहीं है। और उसके साथ ही इधर पे बहुत सारे सुंदर सुंदर हाई राइज बिल्डिंग्स सब है। और मैं जब भी बिग बिग सिटीज़ में जाती हूँ, देखने में मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, इतने सारे बड़े बड़े सुंदर सुंदर बिल्डिंग्स। और ये देखिए छोटे छोटे भी बिल्डिंग्स भी हैं। और इसके बाद ये जो राउंड सर्कल वाला अपार्टमेंट्स बिल्डिंग्स है, बहुत ही खूबसूरत सा है। थोड़ा सा ये जो एकदम ग्लास जैसा लग रहा है, चारों तरफ से पूरा ग्लास से ही बना हुआ है। बहुत ही खूबसूरत सा लग रही है, बहुत ही यूनिक है। मैं वही देख रही थी और अच्छा भी हुआ था उस समय। लाइट जो रोड की स्ट्रीट लाइट थी वो ब्लू रेड हो गई थी, उसीलिए हम लोग थोड़ा से एंजॉय भी कर सके। देखिए कितना खूबसूरत सा लग रहा है, एकदम सर्कल, लग ही नहीं रही है ये अपार्टमेंट बिल्डिंग्स है। डेफिनेटली ये इधर पे जहाँ जो लोग रहते हैं कितना सुंदर व्यूज़ मिलती होगी। और देखिए मैं बोल रही थी Chicago में इतने सारे बिजनेस और इतने सारे लोग रहते हैं, छोटे छोटे कुछ चीज़ है ही नहीं, सब चीज़ ह्यूज अपार्टमेंट बिल्डिंग्स या कोई भी ऑफिस बिल्डिंग्स कुछ भी हो, सब कितने सारे हाई राइज बिल्डिंग्स, समझे इनमें कितने सारे लोग रहते भी हैं। मैं बोल रही थी हम लोग Chicago में बहुत बार आ चुकी हूँ, लेकिन कभी भी गूगल सर्च नहीं की हूँ। जस्ट Chicago सिटी में आकर जितना घूमना होता है वो ही घूमती थी, लेकिन अभी मैं गूगल सर्च करके कर रही थी तो पता चला ये हम लोग जो मॉडर्न लाइफ में बहुत सारे शुरुआत ये Chicago सिटी से ही शुरू हुई थी। उसका सबसे पहला जो एग्जाम्पल है, अभी ऑल ओवर वर्ल्ड में 40 आवर्स पर वीक जो जॉब हम लोग करते हैं वो शुरू हुई थी ये Chicago सिटी से ही। और जो यूनियनाइज्ड जो जॉब में है वो भी यूएसए में सबसे पहले ये Chicago में ही शुरू हुई थी, क्योंकि इधर का जॉब का कंडीशन बहुत ही ख़राब थी, बिजनेस ओनर्स ठीक पैसे भी नहीं देते थे, उसीलिए सब ये लेबर्स लोग इकट्ठा होकर यूनियन बनाया था। अर्ली 19th century में Chicago जैसे ग्रो कर रहा था, बहुत सारे फैक्ट्रीज, बिजनेस सब उसी तरह अभी भी चल रहा है। और अर्ली 19th century में जब अमेरिका में स्लेवरी ख़त्म हो गई थी तो साउथ से सब ब्लैक अमेरिकन लोग Chicago में आकर रहना शुरू किया और वो लोग ये Chicago में ही सबसे पहले जैज़ जो म्यूज़िक, ब्लूज़ और सोल, हिप हॉप, गॉस्पेल, ये सब म्यूज़िक यही Chicago से ही शुरू हुई है। और अभी भी इसीलिए ये सिटी को जैज़ या ब्लू सिटीज़ बोले जाते हैं।
और एक इधर पे बहुत सारे Chicago सिम्फनी ऑर्केस्ट्रा और ओपरा, बहुत सारे सुंदर सुंदर चीज़ है जो देखने लायक है। और उसके बाद ये Chicago सिटी इतना छोटा सा सिटी है, लेकिन इसमें 3 फेमस यूनिवर्सिटीज़ है। उनमें से एक है the Chicago university, university of Chicago sorry, और एक नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी और एक यूनिवर्सिटी ऑफ Illinois. देखिए इतना छोटा सा सिटी में 3 यूनिवर्सिटीज़ है, तो डेफिनेटली बहुत सारे बच्चे ऑल ओवर USA से आकर पढ़ते हैं इधर पे। बात करते करते मैं पहुंच गई हूँ स्टोर के पीछे में, जहाँ पर मुझे मालूम है नूडल्स कहाँ पर है। और मैं उधर पे जाकर हमेशा, यही मेरा फेवरेट जगह है, सबसे पहले मैं चले आती हूँ। और हमेशा मैंने जब भी जाती हूँ इधर पे एक दो डिफरेंट टाइप का नूडल्स लेती हूँ ट्राई करने के लिए, क्योंकि देखिए इतने सारे नूडल्स है, मुझे ठीक से मालूम भी नहीं है कौन सा अच्छा लगेगा। लेकिन हाँ, कुछ तो नूडल्स मैं हमेशा लेकर आती हूँ, लेकिन साथ में एक दो एक्स्ट्रा भी लेकर आती हूँ डिफरेंट टाइप्स का। और इधर पे देखिए बहुत सारे चाइनीज़ पॉट्स हैं, और इनमें से मैं ढूंढ रही थी छोटा छोटा रसगुल्ला। हमारे घर पे जब गेस्ट आते हैं ज़्यादा तो खाना पसंद नहीं करता है रसगुल्ला, एक छोटा अगर बोल पे मैं दूँ तो उस साइज़ का मुझे मिल गया है इधर से, शायद 16 या 20 में वो छोटे छोटे पॉट खरीद के लाई हूँ। और अब हम लोग आ गए हैं चेकआउट करने के लिए। सामने में देखिए ये जो ग्रोसरी स्टोर है बहुत ही सुंदर है, लेकिन पीछे में काइंड ऑफ स्टोरेज जैसा लग रहा है। और इधर पे बहुत सुंदर फ्रेश फिश मिलती है। इधर से हम लोग पॉम्पलेट फिश खरीदे थे और कुछ श्रिम्प्स और कुछ मुझे मालूम नहीं कौन सा, हाँ बंगला में जो रुई फिश बोलते हैं ना, तो इधर पे रुई तो नहीं, लेकिन वेरी सिमिलर चाइनीज़ में भी, चाइना में भी मिलता है उसी तरह का हम लोग फ़िश लेकर आए थे घर पे। और अब हम लोग चले आए हैं मेरा देवर का घर पे, जहाँ पर हम लोग थे। देखिए कितना खूबसूरत सा बालकनी है, और ये बालकनी में अच्छे से बहुत अच्छा फर्नीचर भी रखा है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। और सामने में सुंदर हाई राइज बिल्डिंग्स, और ये जगह भी एकदम highway, not highway sorry, downtown के एकदम सामने में है। कितना माने 5 से 7 मिनट आप वॉक करके डाउनटाउन पहुंच जाओगे। बहुत अच्छा लोकेशन पे रहता है। और ये बोलते हैं ये घर को, मुझे ना ठीक से मालूम नहीं है, एक साथ 4 या 5 घर एक साथ बना हुआ है। और फोर्थ फ्लोर पे देखिए, मैं जहाँ पर खड़ी होकर वीडियो ले रही हूँ वो पतला सा एक ब्लैक कलर का बॉर्डर से दूसरे सेपरेट किया हुआ है। और ये है फोर्थ फ्लोर तक। फर्स्ट फ्लोर पे गराज, उसके बाद सेकंड फ्लोर में बालकनी, थर्ड फ्लोर पे ऐसा ही है, कुछ बालकनी वगैरह नहीं है, लेकिन फोर्थ फ्लोर पे फिर से टॉप फ्लोर में बालकनी है। ये देखिए, अब मैं दिखा रही हूँ, ये ऐसा है। फर्स्ट फ्लोर बेसमेंट है, गराज, उसके बाद किचन, ये थर्ड फ्लोर और फोर्थ फ्लोर पर बालकनी। तो किचन एंड फोर्थ फ्लोर पे बालकनी है। तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। किचन में भी आप बाहर पे जाके कुछ बारबेक्यू वगैरह कर सकते हो। और सेम बेडरूम में, ये मास्टर बेडरूम है, बहुत ही खूबसूरत सा बना हुआ है मास्टर बेडरूम, बड़ा सा। और देखिए किंग साइज़ का सबसे बड़ा बेड भी है, लेकिन तभी भी चारों तरफ कितना जगह हुआ है, जगह खुला खुला है। और एक बहुत ही सुंदर सा फीचर्स है ये घर में। मास्टर बेडरूम में मैंने जब गई थी, हम लोग ये रूम में थी और सुबह 4-5 बजे मैं देख रही थी वॉशरूम से लाइट ऑन है। बेडरूम से बालकनी बहुत ही खूबसूरत सा लग रहा था। इनका व्यू मुझे सच में अच्छा लग रहा। आप बेड से अच्छा बाहर का नज़ारा देख सकते हो। और अब मैं आ गई हूँ वॉशरूम में, जैसा एक टब है, स्टैंडिंग शावर, और शावर के जो शावर हेड है, सच में मैं बहुत सारे होटल्स में या हम लोग के घर पे भी यूज़ की हूँ, लेकिन कभी भी ऐसा सुंदर सा और यूनिक मुझे पता ही नहीं चला किस तरह से पावर मतलब वाटर ऑन करूँगी। तो बहुत देखने के बाद यूज़ कर सकी हूँ। और ऊपर में देखिए, ये सबसे बढ़िया लगा, ये क्या बोलते हैं इसको,
Skylight.
Skylight, sorry इसको स्काईलाइट बोलते हैं। और ये स्काईलाइट की वजह से पूरा दिन भर पूरा ये वॉशरूम में एकदम लाइट का, कोई लाइट का ज़रूरत ही नहीं होती है। सिर्फ रात के वक्त में जब सूरज नहीं है तब जाके आप वॉशरूम में लाइट ऑन करो। और अब आ गई हूँ हम लोग, मैं नीचे आ रही हूँ और सीढ़ी से आने की वजह से मेरा फ़ोन हिल रहा है। अब मैं थर्ड फ्लोर पे आई हूँ। सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर में भी कितना 3 बेडरूम्स है और 2 वॉशरूम है। और इधर पे थर्ड फ्लोर पे लॉन्ड्री का एरिया भी है। बहुत सुंदर सा अरेंज किया हुआ है ये, इनको टाउन हाउस बोलते हैं।
सामने में जो दिख रहा है ये वॉशरूम है और ये साइड में दो बेडरूम मैं लेकर नहीं गई हूँ। और अब मैं आ गई हूँ रात के वक्त का बारबेक्यू करने के लिए। मैं तो नहीं करी, पूरा देवर जी कर किया है। इसमें श्रिम्प था और ऊपर में हैलोपेनियो और चीज़ देकर और है कॉर्न, पॉम्पलेट मछली और चिकन पहले ही बना हुआ था, ऊपर में गार्लिक दिया हुआ, गार्लिक ऐसा रोस्ट करने के लिए। ये वाला गार्लिक मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसके ऊपर में ऐसा रोस्ट होने के बाद आप अगर थोड़ा सा विनीगर और ऑलिव ऑयल डाल दोगे तो बहुत ही टेस्टी हो जाती है। और इधर पे देखिए ये पॉम्पलेट फिश है और चिकन लेग बना हुआ था, बारबेक्यू किया था, वो मैं ली नहीं हूँ वीडियो।
आज के लिए इतना ही। Thank you so much मेरे साथ अब तक बने रहने के लिए। और आप अगर नए हैं तो please subscribe to my channel, और अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो तब तक के लिए बाय बाय।